देख बिनाब्रेग जिसके चलते रिष्टों पर बुरा सरा जाए कोई प्यार का रिष्टा इसी वज़े से मुश्किलों के घहरे में आता चला जा रहा है इसलिए किसी भी तरह की गलत फैमी से भचना होगा और बहुत धैरे बना कर चलना होगा जिस भी काम से जुड़े हुए हैं उसे सुधारने का समय और ऐसा करते हुए कई अच्छी संभावना है आपके सामने है जो आपकी जिंदगी को नई दिशा दे सके रिष्व राशी वालों के लिए कई तरह की अच्छाएं बन सकती हैं अपनी निजी जीवन की खुशियों को बनाये रखने के लिए रिष्टों से जुड़े हालात सुखद होते चले जा रहे हैं ये और बात है कि आपके वेभार में अभी भी कमी हो सकती है जिसे सुधार लेने की ज़रूर है क्या करना चीज समय है लोगों से किसी भी तरह की उल्जन बढ़ जाये तो मुश्किल होती है खास कर काम या कारोबार में हर कोई आपकी तरफदारी करे ऐसा होना मुश्किल है इसलिए भी किसी बड़े चमतकार की उमीद लगाने से बचने की ज़रूर होती है मिथनराशी वालों के लिए काम काज की अच्या ही तो बनी हुई है पर आप कही तर आप से लापर होते चले जा रहे हैं एक तो आपकी मिहनत कम हो रही है और दूसरा आप घर परिवार के रिस्तों को संभालने में भी अपनी लगन को दर्शा नहीं पा रहे है काम काज के प्रती अपना जुकाव बनाय रखना अच्छी बात पर निजी जीवन के हालात को संभालना भी बहुत जुरूर है क्या करना चीज समय है अच्छी भली स्थिती में भी कोई न कोई चुनोतीया बनी रहती है पर अगर अपने मन को साफ कर लिया जाए तो किसी भी चीज को नई नजर से देखा जा सकता है हर चुनोती में कोई ना कोई अच्छाई भी छुपी हुई हो सकती करकराशी वालों को निजी जीवन की खुश्यों को बनाये रखने के लिए अपनों के करीब आने के प्रत्न करने होंगे और पुरानी चलती हुई गलत फैमियों को भी मन से हटाना पड़ेगा किसी प्यार के रिष्टे में अपनी बात कह देने का समय है किसी पर भी बहुत ज़्यादा दबाव बनाते चले जाने से भी भशना होगा क्या करना ची सम्म अपनों की सहत का ख्याल रखना इस समय बहुत ज़रूवी है और उसके लिए आपको अपनों के लिए समय निकालना होगा अगर किसी भी चीज को पूरी तरह से समझने में कोई कमी रह गई है तो कोई और सला भी ली जा सकती है सिंग राशी वालों की पैसे किस्तिती ठीक है क्योंकि आप अपनों की जुरूरतों को पूरा कर पा रहे हैं इसी चीज से आपकी जिंदगी खुष्यों में इदाफ़ा हो सकता है खर्चों के बढ़ जाने की वजए से अपने मन को उचाट करते चले जाने से बचना होगा क्योंकि जिंदगी की कई ऐसी प्रात्मिक्ता होती हैं जिने पूरा तो करना ही पड़ता है क्या करना चीज समय अपने भुष्य को बनाने के लिए आपको मेहनत तो करनी ही पड़ेगी और उसके लिए हालात आपकी हर्तान से मदद कर रहे हैं मेहनत का रास्ता कभी कभी मुश्किल भी होता है पर अपने मन को समझा कर ही उस रास्ते पर चला जा सकता है कनेयर आशी वालों से परिस्तितियां महनत करवा रहे हैं ये बहुत अच्छी बात पर वही परिस्तितियां आपको इस बात को सोचने पर भी मुझूर कर रहे हैं कि कोई निया रास्ता अपना लिया जाए और इस समय ऐसा कोई विचार बनाना शायद थीक नहीं है यह समय स्थिर्ता दिखा रहा है इसलिए जो जैसा चल रहा है उसे चलने दे और अपनी मेहनत को बढ़ा ले उसी से आपकी उपलब्दियों में इजाफ़ा हो जाए क्या करना चीज समय में जिंदगी में कुछ भी पाने के लिए खुद को सक्षम तो बनाना ही पड़ता है और इस समय यही चुनोती भरा शेत्र है आप मेहनत के रास्ते पर चलना चाह रहे हैं पर कई तरह की मुश्किलों का सामना भी करना पड़ सकता है जिसे साथी साथ संभ क्या करना चीज समय में बहुत सारे ऐसे मौके बन रहे हैं जो आपके ग्यान में व्रिद्धी कर सके इसलिए कुछ सीखने का समय है अपनी कोशिशों को इस रूप से ढालने कि आपको भुष्य बनाने में आपको हर तरह से मदद मिलती चली जाए पृष्चिक राशी वालो क्या करना चीज समय में आपकी कोशिश है आपको बड़ा फल दे सकते हैं और लोग भी आपकी प्रक्रिती में सहायक साबित हो सकते हैं अपनी अच्छाई पर भृष्चा करेंगे तो वह अच्छाई उभर कर भी जरूर आएगा धनुराशी वालों की कामकाच की सिती ठीक ह सब्सक्राय पर भाएब आएप ficou सकती है और पर हैसले करने की का करना चाहिश समən है किसी भी कडम को ठाने से पहले एक बार फिर सोच रें पर अपने सुभाव को बहुत ज़दा प्रभल बनाते चले जाने से भी पच ऐस बर आप लिच आफ्ठी में अगर आप लोगों की बड़ी समस्य में परिवर्तित हो जाए और लोग आपके खिलाफ होते चले जाएं ऐसा बहुत हत्तक संभव है अपनी गल्तियों को थाम लेने का समय है यह क्या करना चाहिए समय में आप लोगों की अच्छी सला सुन जरूर हैं पर फैसले अपनी मर्जी से करते चले जा रहे हैं जिसकी वज़े से आपका नुकसान हो सकता है किसी को भी कोई ऐसी बात कहने से बचना होगा जो किसी के दिल को दुखाए इसलिए भी अपने हालात पर नजर रखने की जरूरत पड़ेगी कुम राशी वालों के लिए लोगों से तालमेल बिठाना कठे न हो सकता है पर वही लोग आपकी किसी ना किसी रूप से मदद भी करना चाह रहे हैं इसलिए आपके लिए हर तरह से लाब की स्थिति बनी हो ही जिसे बनाय रखने की नहीं है रिष्टों के प्रति भी इसी तरह की विन्नमरता अपनानी होगे पर लोगों के विचारों को ज्यादा समझने की कोशिश करने हो तो अच्छे हैं पर कोई नपुई तकरार भी साथ ही साथ चल रहा है जिसकी वज़े से लोग आप से इतने जादा खुश नहीं है क काम के प्रति आपकी व्यस्ता भी लोगों को बहुत जादा भाव नहीं है क्या करना चींश समन हर संहे की कोई नपुई प्रात्मिक्ता है पर फिर भी जिंदगी में तालमेल बनाना बहुत ज़रूरी है काम या कारोबार इस समय की प्रात्मिकता हो सकती है पर रिष्टों क को और पैसे की स्थिति को संभाले रखना भी उतना ही ज़रूरी लेक बिड़ा ब्रेक डाउम्लोड तक आप